नमस्ते दोस्तों, PSD public speaking series में आपका फिर से स्वागत है। अब तक आप तीन मॉड्यूल कर चुके हैं और हम ये फोर्थ मॉड्यूल बल्कि 4.1 मॉड्यूल आज शुरू कर रहे हैं और इसमें जो बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया हम लेने वाले हैं, जैसा आपको जीरो मॉड्यूल में बताया गया था कि फोर्थ मॉड्यूल होगा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग। आप में से अधिकांश लोग मानेंगे कि public speaking course ज्वाइन करने की आपकी मुख्य वजह यह थी कि आपको लगता था कि public speaking के लिए आप में आत्मविश्वास पर्याप्त नहीं। यह मॉड्यूल इसी आत्मविश्वास पर केंद्रित है। इसके तीन अलग-अलग हिस्से हैं, लेकिन जिस हिस्से की आज हम बात कर रहे हैं उस पर मुझ पर मेरे पास सबसे ज्यादा अब तक सबसे ज्यादा किस्म की जो क्वेरीज आती हैं वो उसी को लेकर आती हैं। इसे हम देह भाषा या body language कहते हैं कि सर बोलेंगे जो वह तो सही है, लेकिन बोलते समय हमारी body language क्या होनी चाहिए, body language के क्या इंपॉर्टेंस है, body language किन किन चीजों से डिफाइन होती है, हम क्या करें कि हमारी body language हमारे मैसेज के साथ, हमारा जो मूल संदेश है उसके साथ अलाइन करे, उसके साथ सिंक में हो, उसके साथ जुड़ी हुई हो। ऐसा ना हो कि हमारी, हमारा संदेश एक बात कह रहा है और हमारी body language दूसरी बात कह रही है। आप किसी दोस्त के कंधे पर हाथ रखकर उसे ये कहना चाहें कि दोस्त मैं तुम्हारे साथ हूं, लेकिन आपकी body language अकड़ से भरी हुई हो, उसमें वह मृदुता ना हो, उसमें वह थोड़ा सा झुका हुआपन ना हो, तो स्वाभाविक है कि आपका संदेश एक तरीके से जा रहा है और आपकी body language उसके विपरीत जा रही है। ये बात सामान्यतः public speaking में नहीं चल पाती। इसलिए हमें समझना पड़ेगा कि body language का क्या महत्व है। आपको याद होगा कि पहले जब हमने ये सीरीज शुरू की थी उससे पहले ही हम आई कांटेक्ट पर एक पूरा वीडियो बना चुके हैं जो आपको आपकी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसी तरीके से हैंड मूवमेंट पर भी हमने एक वीडियो बनाया था जिसे आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। ये दोनों भी body language के ही हिस्से हैं। तो सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि body language जो है उसका आत्मविश्वास से क्या लेना देना है। देखिए दोस्तों, जब हम कोई बात कहते हैं, पब्लिक को हम किसी बात को एड्रेस कर रहे हैं, आपके सामने श्रोताओं का एक समूह है, तो आपके पास उन्हें देने के लिए केवल शब्द है और शब्दों की साख, credibility सीमित होती है।
इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके श्रोता आपकी बात पर विश्वास करें तो आपको अपने शब्दों को पुष्ट करना पड़ता है, आपको उन शब्दों को और मजबूत बनाना पड़ता है, credibility लानी पड़ती है, उसमें साख लानी पड़ती है। और ऐसा करने में आपकी body language, आप कैसे खड़े हैं, आपकी आंखें क्या कह रही हैं, आपके चेहरे पर मुस्कान है या नहीं, आपके हाथों का मूवमेंट क्या है, आपका शरीर कांप रहा है, स्थिर है, अकड़ है, अकड़ में है, किस स्थिति में है, ये तमाम चीजें महत्वपूर्ण है। बार बार ये कहा जाता है कि वक्ता जो है वो जो बोलता है उसका प्रभाव 10 से 15 फीसदी ही होता है, बाकी प्रभाव तो वक्ता कौन है और वक्ता ने ये बात कैसे कही है, उसकी body language क्या है, उससे तय होती है। इसलिए body language पर आपको गंभीरता से विचार करना है। मैं आमतौर पर अपने विद्यार्थियों को यह बताता हूं कि body language जो है उसके जो दो प्रमुख काम है, दो, जैसा मैंने कहा कि credibility पैदा करनी है, लेकिन credibility कैसे पैदा होगी, जिसका मतलब है कि विश्वास जमाना पहला महत्वपूर्ण काम है, और दूसरा इमोशंस को एक्सप्रेस करना। आपका संदेश जो है उस संदेश को किस किस्म के विश्वास की जरूरत है। मसलन मान लीजिए आपको क्लास का मॉनिटर बनाया गया है, कभी ना कभी बनाया गया होगा या आपने अपने मॉनिटर को देखा हो। शिक्षक जब एक मॉनिटर बनाता है तो वह मॉनिटर से अपेक्षा यह रखता है कि वह क्लास में अनुशासन बनाए रखेगा, ईमानदारी से बिना भेदभाव के बच्चों के साथ व्यवहार करेगा। ये क्या सब क्या है? ये विश्वास है। ये विश्वास वह मॉनिटर अपनी क्लास के बाकी स्टूडेंट्स से तब हासिल करेगा जब वह बोलते समय, जब वह उनके साथ संवाद करते समय इन विश्वास के मानकों को भी संप्रेषित कर रहा होगा। अगर वह डर कर बोलेगा, अगर वह आंखों को थोड़ा टेढ़ा कर कर बोलेगा जिससे लगेगा कि मानो वह चीटिंग कर रहा है, झूठ बोल रहा है, तो स्वाभाविक है कि उसका प्रभाव कम होगा। ये तो मैं स्कूली जीवन से आपको उदाहरण दे रहा था, लेकिन आपने इसे बाकी जगहों पर भी देखा होगा। जब कोई नेता आपसे वोट मांगने आता है या जब कोई एक स्पीकर आपको आपसे कुछ संदेश देने के लिए आता है, कोई धार्मिक उपदेशक आपको अपने धर्म के अच्छी बातें बताने के लिए आता है, या फिर कोई सेल्समैन अपना कोई सामान बेचने के लिए आपके सामने खड़ा होता है, वह स्वाभाविक है कि उम्मीद करता है कि उसकी कही गई बात पर आपका विश्वास हो। और ये विश्वास कब हासिल होता है? ये विश्वास तब हासिल होता है जब आपका, आपकी देह और आपका संदेश, इन दोनों में तारतम्य हो, इन दोनों में एक सिंक हो। ऐसा करने के लिए आपको अपनी body language को पहचानना पड़ता है और समझना पड़ता है कि आपकी body language की कौन सी मूवमेंट, उस भाषा, देह की भाषा का कौन सा पक्ष विश्वास कायम करता है और कौन विश्वास के विरोध में जाता है। इसी तरीके से एक दूसरा पक्ष है इमोशंस को एक्सप्रेस करना। हमेशा आपकी, आपके शब्द संवेदनाओं को व्यक्त नहीं करेंगे, भावनाओं को नहीं व्यक्त कर रहे हो। आपको ऐसा करने के लिए, मसलन मान लीजिए आप जोश से भरा हुआ कोई वक्तव्य दे रहे हैं और जो उसके वाक्य हैं वो तो एकदम जोश से भरे हुए हैं, लेकिन आपकी body language जो है वो ऐसे पर पस्त body language है, तो स्वाभाविक है कि आप लोगों में जोश नहीं भर पाएँगे। अगर आप एक वीर रस के कवि हैं और करुण रस के अनुभवों के साथ कविता पढ़ रहे हैं तो क्या किसी में उत्साह भरेगा? या इसका ठीक विपरीत, आप किसी को सांत्वना देने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपकी body language जो है वह सख्त है, जोश से भरी हुई है, तो क्या वह आपसे संवेदनाएं, आपकी भावनाएं वहां तक पहुंचा पाएँगी? नहीं। इसलिए अपनी body language को हम एक एक करके भी बात करेंगे, लेकिन अपनी body language को अपने संदेश के साथ, जो आपका मूल वक्तव्य है उसके साथ तारतम्य में लाना आपकी जिम्मेदारी है। ऐसा करने में आपकी बॉडी में क्या-क्या चीजें शामिल होती हैं, इन्हें आपको समझना पड़ेगा। मैं सबसे पहले जिस चीज की बात करता हूं वो है पोस्चर। आप किस तरीके से खड़े हैं या बैठे हैं। क्या आप क्रॉस लेग बैठे? आपने अक्सर मुझे इंटरव्यूज में ये बात कहते सुना होगा। मैं हमेशा विद्यार्थियों को, कैंडिडेट्स को, एस्पिरेंट्स को बोलता हूं कि किसी भी कीमत पर आपको क्रॉस लेग नहीं बैठना है। भारतीय परिदृश्य में तो इसकी जरूरत भी बिल्कुल नहीं होती। आप इस बात को समझिए, जब आप क्रॉस लेग बैठे हैं और खासतौर से इंटरव्यू में क्रॉस लेग बैठे हैं, तो यह आपकी नर्वसनेस को दिखा रहा है और ये एक, एक छोटे स्तर तक आपकी एरोगेंस भी दिखाता है। हालांकि स्थितियों के हिसाब से चीजें बदलेंगी, आप घर में क्रॉस लेग बैठ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। मैंने भारतीय परिदृश्य इसलिए भी कहा क्योंकि आमतौर पर भारतीय परिदृश्य में हम जो ड्रेसेस पहनते हैं उनमें क्रॉस लेग पहनने बैठने की आवश्यकता बहुत ज्यादा नहीं होती। मसलन स्कर्ट्स नहीं पहनी जाती, कम पहनी जाती है। अगर पहनी जाए तो जरूर, जरूर आप क्रॉस लेग कभी-कभी बैठ सकते हैं। तो कुल मिलाकर आपको अपने बॉडी पोस्चर का ध्यान रखना है। ध्यान रखिएगा, कंधों का झुका होना अक्सर आत्मविश्वास की कमी को बताता है। इसका विपरीत भी बहुत आसान है। यदि आपका आत्मविश्वास कम है तो अपने कंधों को आप अगर सीधा कर लेंगे तो आप पाएंगे कि आपको, आपके, आपके अपीयरेंस में आत्मविश्वास थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तो पहली चीज क्या हुई? पोस्चर। दूसरी चीज है आई कांटेक्ट। मैं आई कांटेक्ट पर विस्तार से नहीं बताऊंगा क्योंकि जैसा मैंने कहा इस पर एक पूरा का पूरा छोटा वीडियो उपलब्ध है और आपसे आग्रह है कि उस वीडियो को आप देख लें। लेकिन ध्यान रखिएगा, आपको मुख्यतः जिससे आप बात करते हैं उसकी आँखों में देखना है। चूँकि आप पब्लिक स्पीकिंग कर रहे हैं तो संभव है एक से ज्यादा व्यक्ति होंगे। ऐसी स्थिति में आप कुछ वृत्त बना लीजिए। यदि आप एक मंच पर हैं, मैं जो तरीका अपनाता हूं वह यही है, यदि मैं मंच पर हूं और मेरे सामने 500 लोग बैठे हैं तो मैं 5 या 6 छोटे-छोटे सर्कल्स इमेजिन करता हूं ऑडियंस के बीच में, और बारी-बारी से, लेकिन रैंडमली, ऐसा नहीं कि कोई पैटर्न हो उसके बीच, अलग-अलग लोगों वृत्त को देखता हूं। इससे उस समूह के लोगों को सामान्यतः आई कांटेक्ट बनता हुआ दिखाई देता है, और चूँकि मैंने 4-5 वृत्त बना लिए हैं तो धीरे-धीरे पूरे सभागार को ये लगता है कि मैं उनसे बात कर रहा हूँ। इससे एक आत्मविश्वास बढ़ता है और लोगों और, और मेरे बीच में भी एक तरह का ट्रस्ट, एक तरह का विश्वास कायम होता है। आप भी ऐसा कर सकते हैं। यदि आप 5 लोगों से बात कर रहे हैं तो किन्हीं तीन, दो तीन लोगों से आई कांटेक्ट बनाइए। अगर आप 50 लोगों से बात कर रहे हैं तो आप भी छोटे-छोटे 2 या 3 ग्रुप बना, समूह बना लीजिए जिनकी तरफ आप देखकर बात करेंगे। दूसरा ध्यान रखिएगा, जैसे आत्मविश्वास आपकी देह की भाषा में व्यक्त होता है, ठीक वैसे ही आत्मविश्वास की कमी भी आपकी देह की भाषा में व्यक्त होती है। आपकी नर्वसनेस आपके शेक करने में, आपके हाथों के कांपने में व्यक्त होती है, आपकी आँखों के ऊपर जाने या नीचे जाने, खासतौर से ऊपर जाने में व्यक्त होती है। तो इन्हें आपको थोड़ा सा नियंत्रित करना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा, नर्वसनेस की अभिव्यक्ति आपकी देह भाषा में होती है, इसलिए आपको उसे नियंत्रित करने की कोशिश करनी है। आप पूछेंगे सर ये सब तो तथ्यात्मक बातें हैं, ये सब तो सूचनाएँ हैं, हम इसे करें कैसे? फिर से निकालिए अपना मोबाइल फोन। मोबाइल फोन को अपने आई लेवल पर ले जाकर रखिए। आई लेवल पर ले जाकर रखने का अर्थ है कि आपका मोबाइल फोन का कैमरा आपकी आँखों के समानांतर होना चाहिए। ऐसी जगह पे कैमरे को फिक्स कर दीजिए, किसी चीज के सहारे टिका दीजिए। अगर आपके पास किसी किस्म का आ, कोई सेल्फी स्टिक या ट्राइपॉड है तो उस पर टिका दीजिए, नहीं तो किसी किताब इत्यादि के सहारे टिका दीजिए। और उसके बाद उस कैमरे में देखते हुए एक मिनट का वक्तव्य दीजिए। जब आप कैमरे की तरफ देख रहे हैं तो कैमरा आपकी तरफ देख रहा है, उसे आप एक श्रोता इमेजिन कर सकते हैं। और देखिए कि आप किस गति से बोल रहे हैं, आप, आ, आपकी देह, आपकी आँखें, आपका हाथ और आपका शरीर क्या बोल रहा है, क्या वह संदेश के अनुरूप है या नहीं। और ऐसे में मैं मूलतः तीन तरह के इमोशंस की बात करता हूं जो इंपॉर्टेंट है। अगर आप इन तीन इमोशंस को साध लेते हैं तो काम चल जाता है। पहला इमोशन है जोश का।
दूसरा इमोशन, पहला इमोशन जोश का अर्थ है कि आपको, मान लीजिए आपको दो वाक्य बोलने हैं जिसमें आपको जोश पैदा करना है, तब आप कैसे बात करेंगे। दूसरा इमोशन है जिसे हम प्रेम कहते हैं। आपको सद्भाव, प्रेम, सहानुभूति के साथ बात करनी है। और एक इमोशन है क्रोध का। ध्यान रखिएगा, क्रोध और जोश अलग-अलग चीजें होती हैं। जोश वीर रस का स्थायी भाव है, क्रोध रौद्र रस का स्थायी भाव है। दोनों अलग-अलग बातें। तो क्रोध, जोश और प्रेम, इन तीन इमोशंस को आप कैसे व्यक्त करेंगे body language से, इसके एक-एक मिनट के वीडियो बनाइए। किसी को दिखाने की जरूरत नहीं है, खुद उसे देखिए और ऑब्जेक्टिवली सोचिए कि क्या वाकई इस वीडियो में जो संदेश दिया गया है आपकी body language उसके अनुरूप है या नहीं। जोश वाला वीडियो देख के आपके अंदर थोड़ा बहुत जोश पैदा हो रहा है या वो उल्टा जोश को दबा दे रहा है? प्रेम में प्रेम दिखाई दे रहा है या विरक्ति दिखाई दे रही है? क्रोध में क्रोध दिखाई दे रहा है या हास्य दिखाई दे रहा है? ऐसा करके देखिए, आप पाएंगे कि आपने ये जो body language वाला हिस्सा है उसे काफी हद तक साधा है। Body language में मैंने पहले, पहले बताया आपको आंखों का ध्यान रखना है, हाथ का ध्यान रखना है, जिस पर अलग से वीडियो है उनको आप ध्यान से देखिए। बॉडी पोस्चर का ध्यान रखना है, आमतौर पर इरेक्ट पोस्चर होना चाहिए बैठने में या खड़े होने दोनों में। और उसके बाद इमोशंस कैरी करने की, आ, का जो, के जो अनुभाव है चेहरे पर वो दिखाई देने चाहिए। यह अभिनय नहीं है, ध्यान रखिएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि आपके मन में वो भाव नहीं है और आप वो अभिनय करने लगे। मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप संदेश में यकीन करते हैं तो संदेश को उसके भावों के साथ व्यक्त कीजिए। यद्यपि यह नाटकीय बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ये सहज होना चाहिए। अगर आप ऐसा कर पाएंगे तो आपकी public speaking प्रभावी बनेगी। शुक्रिया।